साथियों, स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पर। अभी तक अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करिए विथ बेल आइकन। तो जैसा कि अभी तक हमने शॉर्ट टॉपिक्स को कवर कर रहे हैं, जिसमें हमने वायरस को कवर कर दिया है। अब हम यहाँ पर जो एक छोटे से टॉपिक पे डिस्कस करेंगे जो कि एग्जाम्स में बहुत क्वेश्चन पूछे जाते हैं, उनमें से जो मैंने टॉपिक आज जो चूज़ किया है वो है MYCOPLASMA. तो अब हम यहाँ पर MYCOPLASMA के बारे में बात करेंगे। तो यहाँ पर बेसिकली जो आपको यहाँ पे मैं बताने वाला हूँ MYCOPLASMA के बारे में। तो जैसा कि आप सभी जानते हैं MYCOPLASMA क्या होते हैं, organism that completely lack a cell wall. तो ये प्रॉपर्टीज़ हैं जो आप याद रखेंगे। तो बेसिकली जो कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं MYCOPLASMA के बारे में, तो ये क्या होते हैं, they are the smallest living cells known and can survive without oxygen. तो ऐसे क्वेश्चंस बहुत पूछे जाते हैं कि निम्न में से कौन से ऐसे ऑर्गेनिज्म हैं जो विदाउट ऑक्सीजन सर्वाइव कर जाते हैं, तो उनमें से जो नाम है वो MYCOPLASMA होता है और स्मॉलेस्ट लिविंग सेल्स है जो कि ये नोन है। इसके अलावा MYCOPLASMA जो होता है वो पैथोजेनिक होता है in animals and plant. Basically ये दोनों ही केसेस में क्या करते हैं, ये डिजीज कॉज करते हैं। इसके अलावा जो और आपके लिए इम्पोर्टेंट चीज़ है जो आपको ध्यान रखनी है वो है, यहाँ पर हम इसके बारे में कुछ और चीज़ों को यहाँ पर देख लेते हैं। तो जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं MYCOPLASMA जो है इसको डिस्कवर करने वाले साइंटिस्ट जो हैं वो नोकॉर्ड एंड रॉक्स हैं, जिन्होंने इसको इस ऑर्गेनिज्म को डिस्कवर किया था। कैसे डिस्कवर किया था, तो प्लूरल फ्लूइड्स ऑफ कैटल जो कि सफरिंग फ्रॉम बोवाइन प्लूरोनिमोनिया, मतलब कैटल्स में क्या था, निमोनिया डिजीज हुई थी, उसके फ्लूइड में उन्होंने देखा कि कुछ ऐसे सब्सटेंस हैं जो कि MYCOPLASMA, बाद में उन्होंने इसको क्लैरिफाई किया। इसी वजह से इनका जो दूसरा नाम है वो क्या होता है, पीपीएलओ इनको बोला जाता है, प्लूरोनिमोनिया लाइक ऑर्गेनिज्म। यहाँ पर क्या है, प्लियोमॉर्फिक। प्लियोमॉर्फिक का मतलब क्या होता है, प्लियोमॉर्फिक का मतलब होता है बहुरूपता। तो ये क्या होते हैं, ये बहुरूपता को शो करते हैं, इसीलिए इनको प्लूरोनिमोनिया लाइक ऑर्गेनिज्म बोलते हैं। This organism was later on given the name Aerococcus ने इस एस्ट्रोकॉकस राइकोडियस एक नाम इनको और भी दिया गया बाई बोरेल एटॉल साइंटिस्ट थे, और उसके बाद फाइनली इनका नाम जो था वो MYCOPLASMA दिया गया। तो ये सब बात आप याद रखेंगे, हो सकते हैं एग्जाम में आपसे पूछा जाए कि which one of the following is the PPLO या which one of the following is Aerococcus. तो इस तरीके की इंफॉर्मेशन को आप याद रखेंगे। इसके अलावा जो इम्पोर्टेंट बात और है MYCOPLASMA के बारे में, वो मैं आपको दो बातें और मैं आपको बता देता हूँ। एक सेकेंड, यहाँ पर जैसा कि एक सेकंड मैं आपको बता रहा हूँ। यस, तो MYCOPLASMA के बारे में जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो ये है कि MYCOPLASMA जो होते हैं, MYCOPLASMA जो होते हैं बेसिकली ये क्या होते हैं, बैक्टीरिया फैमिली में ही आते हैं। तो ये आपने पढ़ा होगा कि या तो ये ग्राम पॉजिटिव होते हैं, कुछ बैक्टीरिया ग्राम निगेटिव होते हैं, बाकी उनका क्या क्राइटेरिया है हम इसके बारे में बाद में डिस्कस करेंगे। बट ये जो होते हैं ये बेसिकली क्या होते हैं, ग्राम निगेटिव फैमिली में आते हैं। इसके अलावा जैसा कि आपने अभी पढ़ा कि इनके में क्या होता है, इनके पास सेल वॉल क्या होती है, सेल वॉल नहीं होती है। MYCOPLASMA जो है वो सेल वॉल लेस हैं। तो यहाँ पर एक क्वेश्चन और ऐसे डिराइव्ड होते हैं कि क्वेश्चन पूछा जाएगा कि कौन सी एंटीबायोटिक है जो MYCOPLASMA पे इनइफेक्टिव होगी, MYCOPLASMA पे इनइफेक्टिव होगी। तो आप थोड़ा सा यहाँ पे विचार कीजिए और सोचिए कौन सी एंटीबॉडी होगी जो इस पे इनइफेक्टिव होगी। तो अगर मैं ऐसे आपको तीन चार नाम दे दूँ, जैसे मान लीजिए कि मैंने यहाँ पे लिख दिया पेनिसिलिन का एक नाम लिख दिया, इसके अलावा आप टेट्रासाइक्लिन ले लीजिए, टेट्रासाइक्लिन ले लीजिए या क्लोरमफेनिकॉल ले सकते हैं। ऐसे करके जितनी भी एंटीबायोटिक्स है आपको चार ऑप्शन दिया जाएगा, तो आप कौन से ऑप्शन को देखेंगे। तो यहाँ पे जस्ट कॉमन थिंग है, आपको सबके वे ऑफ मैकेनिज्म पता होना चाहिए कि वो कैसे इफेक्ट करते हैं। तो जैसे कि आप पेनिसिलिन के बारे में जानते होंगे कि जो पेनिसिलिन होती है वो सेल वॉल पे, बैक्टीरिया की सेल वॉल को ब्रेक करती है। इसका जो मोड ऑफ एक्शन होता है वो सेल वॉल को ब्रेक करता है। तो जैसे कि यहाँ पे मैंने अभी आपको बताया कि MYCOPLASMA में क्या है, सेल वॉल नहीं है। तो यहाँ से तो जब इसके पास सेल वॉल ही नहीं है तो क्या होगा, पेनिसिलिन जो होगी वो इस पर कोई इफेक्ट नहीं कर पाएगी। बट टेट्रासाइक्लिन जो कि आप जानते हैं ट्रांसलेशनल स्टेप का इनहिबिटर होता है, बाकी ये सारी स्टोरी हम इसको बाद में देखेंगे। बट जो भी एंटीबायोटिक सेल वॉल को इफेक्ट करेंगी वो एंटीबायोटिक MYCOPLASMA को कुछ नहीं हानिकारक हो सकती हैं, बट बल्कि उन एंटीबायोटिक्स के सामने MYCOPLASMA अच्छे से सर्वाइव करेगा। बट अगर आप टेट्रासाइक्लिन देंगे तो क्या होगा, MYCOPLASMA पर इफेक्ट आएगा। तो इस बात को आप याद रखेंगे। ये एक थोड़ी सी इंफॉर्मेशन थी जो आपके साथ शेयर करनी थी। अब हम वापस से उस तरफ चलते हैं। तो जैसा कि यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ तक कि हमने बेसिक इन्फॉर्मेशन को कवर कर ली। अब हम यहाँ पे MYCOPLASMA के बारे में कुछ बेसिक फीचर्स को यहाँ पे देख लेते हैं कि इनकी क्या-क्या प्रॉपर्टीज़ होती है। तो जैसे कि यहाँ पे ये मेंशन किया गया है, जैसे कि पहली जो प्रॉपर्टी है, ये जो होते हैं ये यूनिसेलुलर होते हैं, एक कोशिकीय होते हैं, प्रोकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म होते हैं, नॉन मोटाइल होते हैं और सबसे जो मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है हाईली प्लियोमॉर्फिक। प्लियोमॉर्फिक जो कि मैंने अभी आपको बता दिया है, इसको बहुरूपता बोलते हैं, मतलब बहुत सारे शेप के होते हैं। तो आप ये नहीं कह सकते हैं कि MYCOPLASMA स्फेरिकल है ओवल है या क्या शेप है, तो ये जो होते हैं ये प्लियोमॉर्फिक होते हैं और फिल्टरेबल होते हैं थ्रू बैक्टीरियल फिल्टर्स होते हैं। और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट जो मैंने अभी आपको बताई, इसमें सेल वॉल नहीं होती है। तो ये क्या होते हैं, रेजिस्टेंट टू एंटीबायोटिक्स, एंटीबायोटिक्स के लिए ये रेजिस्टेंट होते हैं, यानी कि जो इसमें मेन एंटीबायोटिक जो आपको याद रखनी है वो पेनिसिलिन याद रखनी है, क्योंकि पेनिसिलिन का जो एक्ट होता है वो सेल वॉल पे एक्ट करता है। तो यहाँ तक आपको कोई कंफ्यूजन नहीं होगी। बट अगर ऐसे क्वेश्चंस आपको दिए जाते हैं जहाँ पे टेट्रासाइक्लिन का नाम दिया जाएगा तो टेट्रासाइक्लिन पर इफेक्टिव होता है क्योंकि ये मेटाबॉलिक पाथवे के इनहिबिटर्स होते हैं। तो ये सारी बातें आप याद रखेंगे। इसके बाद इनमें रिप्रोडक्शन कैसे होता है, तो यहाँ पे कुछ स्ट्रक्चर होते हैं जिनको एलिमेंट्री बॉडीज बोलते हैं। इसके बाद इनका जो एक और एक्सप्रे-, ए, ए, जो इनका एक्सप्रेशन होता है वो क्या होता है कि ये फ्राइड एग लाइक कॉलोनीज बनाते हैं जब इनका कल्चर किया जाता है। फिर अगर हम इनके डीएनए कंटेंट पर जाते हैं तो इनका डीएनए जो होता है वो लीनियर फॉर्म में होता है। जैसे आप जानते हैं बहुत सारे हमारे सब जब आप ई कोलाई देखते हैं तो वहाँ पे सर्कुलर डीएनए होता है, हमारे में लीनियर होता है। उसी तरीके से MYCOPLASMA में लीनियर डीएनए होता है, डबल स्ट्रैंडेड डीएनए होता है। इस बात को आप याद रखेंगे, ठीक है। तो ये MYCOPLASMA की कुछ प्रॉपर्टीज़ हो जाती है। बाकी आप इसकी अगर आप इस जनरल स्ट्रक्चर को यहाँ पर देखते हैं तो चूंकि ये प्रो पुराने टाइप के ऑर्गेनिज्म है, तो जैसे कि यहाँ पे राइबोसोम होगा तो बट ये राइबोसोम कैसा राइबोसोम होगा, तो अगर आप इसको देखना चाहें तो जैसे कि मैं आपको बता देता हूँ, तो ये जो राइबोसोम MYCOPLASMA में होता है, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ सेवेंटी एस टाइप का राइबोसोम होता है, राइट। तो ये बात को आप याद रखेंगे। फिर अगर हम देखते हैं इसमें क्या होता है, ये एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ है जो यहाँ पे लिपिड की मेम्ब्रेन होती है वो ट्राइलेमाइनर होती है। जैसे कि जब आप बायोलॉजिकल मेम्ब्रेन अगर आप पढ़ते हैं तो वो दो लिपिड, मतलब लिपिड जो होती है वो आपका प्रोटीन और लिपिड की बाइलेयर होती है, बट यहाँ पर जो होती है यहाँ पे ट्राइलेमाइनर इसको बोला जाता है। तो यहाँ पे तीन लेयर होती हैं। इसके अलावा डीएनए आपको पता चल गया, इनके पास आरएनए भी होता है जो कि सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए पाया जाता है। तो इनमें डीएनए और आरएनए दोनों पाए जाते हैं, ये बात आप याद रखेंगे। मैं इसको यहाँ पे नोट डाउन कर देता हूँ। MYCOPLASMA में क्या होता है, डीएनए भी होता है और क्या होता है, आरएनए भी होता है। तो इस इंफॉर्मेशन को आप याद रखेंगे। फर्दर अब हम इसको आगे देख लेते हैं, जैसे कि ये स्ट्रक्चर हो गया है, ठीक है। इसके बाद ये एक इंपॉर्टेंट बात और है जिनके क्लासिफिकेशन के आधार पे जो इनको क्या बोलते हैं, जो एक और नाम है, तो इसका जो दूसरा नाम है वो क्या है, jokers of the plant kingdom. इनको jokers of the plant kingdom क्यों कहते हैं, क्योंकि इनके पास वेरियस शेप होते हैं, क्योंकि ये प्लियोमॉर्फिक होते हैं। तो इस तरीके से आप इनको याद रख सकते हैं। ये आपको एक इंटरेस्टिंग बात पता चली होगी कि MYCOPLASMA को jokers of the plant kingdom कहा जाता है। बाकी एमएलओ भी बोलते हैं, मॉलिक्यूट लाइक ऑर्गेनिज्म या MYCOPLASMA लाइक बॉडीज। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो आपको लर्न करनी पड़ेंगी और किसी भी फॉर्म में आपको एग्जाम में मिल सकते हैं। These are bacteria without cell wall.
और इनके पास आप जानते ही हैं कुछ और इंपॉर्टेंट बातें यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगी कि without cell wall and mesosome, flagella भी इनके पास नहीं होता है और प्लियोमार्फिक होते हैं। बाकी आप जानते हैं मीजोसोम और फ्लैजिला, ये दो चीज़ के बारे में मैं बता देता हूँ। तो जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि स्ट्रक्चर, जैसे कि आप जानते हैं जो फ्लैजिला होता है ये बैक्टीरिया में पाया जाता है। बैक्टीरिया इसकी, इसके हेल्प से क्या करता है, मोर्टेलिटी शो करता है। जो उसके अंदर मूवमेंट होता है वो इसकी वजह से होता है, उसके लिए फ्लैजिला रिस्पॉन्सिबल होता है, राइट। दूसरा स्ट्रक्चर एक जो बैक्टीरिया में होता है वो क्या होता है, मीजोसोम होता है। मीजोसोम एक स्ट्रक्चर होता है, ये बनता कैसे है बैक्टीरिया में, तो ये आप याद रखेंगे इनफोल्डिंग, इसको ऐसे बोलते हैं इनफोल्डिंग ऑफ प्लाज्मा मेम्ब्रेन से जो स्ट्रक्चर बनता है उसको मीजोसोम बोलते हैं। बल्कि अगर आप इसको सरल भाषा में समझना चाहें तो मीजोसोम जो होता है वो जैसे कि यूकैरियोट्स में अगर आप देखें जिस तरीके जो काम माइटोकॉन्ड्रिया करता है वही काम जो होता है वो यहाँ पर मीजोसोम करता है, राइट। तो मीजोसोम आप याद रखेंगे। और तो ये दो इंपॉर्टेंट बातें आपको पता चली बैक इसके बारे में। अब हम वापस से चलते हैं और देखते हैं। इसके अलावा जो इसका साइज होता है, कभी-कभी स्पीसीज के नाम से भी पूछा जाता है, तो ये साइज का भी आप याद रखेंगे। और स्पीसीज जो है वो ग्लासी गैलिस्पेक्टम इसको बोलते हैं, 0.3 टू 0.5 माइक्रोन होता है। इसके अलावा क्या होते हैं, ये स्पैरोफिटिक होते हैं और डिजीज़ को कॉज करते हैं। बाकी कुछ डिजीज़ एनिमल्स में भी हैं और प्लांट दोनों में भी ये डिजीज़ कॉज करते हैं। तो इस तरीके से आप इनको याद रखेंगे। तो ये जनरल इन्फॉर्मेशन थी MYCOPLASMA के बारे में जो आप इसको याद रखेंगे। बेसिकली ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो आपके अपकमिंग एग्जाम्स में पूछा जा सकता है। तो I hope ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। इस वीडियो को अच्छा लगा हो तो शेयर करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा चैनल को। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए लेक्चर के साथ।